ब्रेक के बाद आपका स्वागत है विशेष पेशकश में और कीर्तिमान के जरिए हम झारखंड के इतिहास और उसके समृद्ध विरासत को भी आप तक पहुंचाने की एक कोशिश कर रहे हैं। और पिठोरिया की आज बात कर रहे हैं, पिठोरिया किले के स्वर्णिम इतिहास की बात कर रहे हैं, समृद्ध संस्कृति की बात कर रहे हैं, लेकिन कैसे ये संस्कृति, कैसे ये शानो शौकत से कभी खड़ा किला आज खंडहर में तब्दील हो गया, उसकी भी बात कर रहे हैं। तो हमारे सहयोगी राजेश कृष्ण ने मौके पर जायजा लिया है किले का, किले की क्या कुछ स्थिति है, क्या कुछ शान कभी रहा होगा किले का, इसे बयां किया है राजेश ने पिठोरिया से।
पुरानी इमारत जो अब खंडहर में लगभग तब्दील हो चुकी है, ये हम पिठोरिया गांव में है और पिठोरिया गांव में ये यहाँ के जमींदार जगतपाल का किला है और वो पुराना इमारत के साथ ही अटैच है ये भी इमारत, जिसके ये मुख्य द्वार से हम घुसने की कोशिश कर रहे हैं और हम बत, ये जानने की कोशिश करेंगे, एक अवलोकन करेंगे इस पुराने जर्जर इमारत की और बताने की कोशिश करेंगे राजा जगतपाल के बारे में। राजा जगतपाल के बारे में अभी एक जो आप तस्वीर में देख सकते हैं, एक खिड़की का दृश्य आपको हमारे सहयोगी दिखा दे रहे हैं। इस पे कुछ चित्र अंकित है और इस चित्र से, पुराने चित्र से ऐसा स्पष्ट होता है कि ये नृत्य और दरबार का चित्र है। हमारे साथ केसरी जी हैं कि चित्र जो बताता है इस किले में नृत्य का जो चित्र, चित्र है, ये क्या दर्शाने की कोशिश, इस, इस इमारत के बारे में हम क्या जान पाएंगे इससे?
ये <clears throat> जगतपाल सिंह जी का किला था, अभी खंडर में तब्दील हो गया है। जगतपाल सिंह,
ये पूरा आप देख सकते हैं किस तरह से एकदम ये लगभग लगभग ये पुराना, हालांकि ये है तो बहुत पुराना बना हुआ है। ये बता सकते हैं लगभग कितने वर्ष पुराना?
ये अठारह में ये पावर में था। राय बहादुर का टाइटल अंग्रेजों ने दिया था और <clears throat> इन्होंने विश्वनाथ शाही और पांडे गणपत राय को यहाँ पर भोज में बुलाया और उन्हें अंग्रेजों से अरेस्ट करवाया।
भोज में बुलाया हम्म हम्म हम्म।
अंग्रेज अंग्रेज जब अरेस्ट करके इन्हें ले गए शहीद चौक, और शहीद चौक में शहीद स्मारक के पास एक कदम का पेड़ था, वहां पर इन्हें फांसी पर लटका दिया गया और ऐसा लटकाया गया कि उस लाश को चील कौवा पेड़ पर ही खा गया।
मतलब ये Thakur Vishwanath Sahdeo और पांडे गणपत राय तो हमारे स्वतंत्रता सेनानी थे और इन्होंने यहाँ के जो जगतपाल जो थे उसने, मतलब ये तो एक तरह से कहेंगे कि तो ये तो धोखाधड़ी और गद्दारी का काम हो।
उसके उस हाँ। गद्दा, गद्दारी का काम किया इन्होंने और एक गद्दारी का काम इन्हें हीरो से विलन बना दिया।
एक गद्दारी के काम ने इतने बड़े विरासत के जो राजा कहे जाएं इस समाज के, उसको विलेन बना दिया। जो चित्र की बात हम कर रहे थे, जो चित्र वहां दर्शाता है, आप देख सकते हैं ये दूसरा, उससे अटैच ये तीसरा। पहला किला हमने वहां पर दिखाया, दूसरे खंडर से हम निकलने की कोशिश कर रहे थे, और ये तीसरा खंडर है जो जगतपाल का ही है, लेकिन अब ये जीर्ण शीर्ण अवस्था में है। उनके कैरेक्टर के बारे में इस गांव में हमने बहुत सारे लोगों से बातें सुनी है, कैरेक्टर के बारे में आप क्या कहेंगे उनके?
उनका कैरेक्टर चरित्रविहीन आदमी थे ऐसे मोहल्ला तो बसाए, ऐसे बस बचाए, एक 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 जाति के समाज के एक एक जगह बसाए, लेकिन उनका कैरेक्टर लेस था।
किस किस तरह से आप कहते हैं कि क्या है कैरेक्टरलेस साधा?
मैं मैं सुना हूँ कि बहु बेटियों पर उनकी नज़र तीखी नज़र रहती थी और ये अपने पूर्वजों से सुना हूँ।
मतलब रंगीन किस्म के, काफी रंगीन किस्म के मिजाज के राजा।
रंगीन किस्म के रंगीन किस्म के आदमी थे।
अच्छा, उनके विषय में यह भी कहा जाता है कि वो प, प, मतलब कि विरासत से, मतलब कि कहे कि वो पैतृक रूप से राजा नहीं थे, वो अनायास उनके पास धन संपत्ति कहीं से आया था। एक और शॉर्ट आप देखेंगे किस तरह से खंडल में तब्दील हो गया है पूरा का पूरा ये विरासत। जी, और इसके पीछे कुछ सांप भी है।
हाँ हाँ, इसमें श्राप भी है। हाथ छोड़ रहे हैं आपके ऊपर श्राप है। इसमें हर साल बिजली गिरता है, जिसको देहाती में बोलते हैं वज्रपात, है ना। हर साल यहाँ पर बिजली गिरता है और ये बिजली गिरने के कारण ही ये अवस्था में अभी आप इस बिल्डिंग को देख रहे हैं। ये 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 श्राप इन्हें ठाकुर विश्वनाथ शाही ने दिया था, उनके परिवार के लोगों ने दिया था और जो इस भवन को बनाया था उनका भी इन्होंने हाथ काट दिया था।
पूरा का पूरा।
तो भवन बनाने वाले जो कारीगर थे उनका भी श्राप इसमें शामिल है और ये लगभग अब श्रापित खंडर बन चुका है।
जी, तो ये दुर्दशा जो है, इस महल की दुर्दशा, इससे जुड़े हुए सारे तमाम महलों की दुर्दशा जो है, ये दुर्दशा यही कहानी कहती है कि बुरे का अंत बुरा होता है, कैरेक्टरलेस जो होता है, चरित्रहीनता का अंत भी बुरा ही होता है। और तो और किसी की आह और बद्दुआ किसी को कहीं का नहीं रहने देता। जिस तरह से ये महल जो एक समय शक्ति और पावर का स्रोत था, स्थान था, वो महल आज खंडहर में तब्दील हो चुका है। सहयोगी चंदन के साथ राजेश कृष्ण, पिठौरिया गांव से नक्षत्र न्यूज के लिए।
चलिए, तो आपने देखा कि कई किंवदंतियां हैं, कई कहानी है, लेकिन स्पष्ट रूप से कुछ भी साफ नहीं होता। एक बात तो साफ है, कुछ लोग उसे एक अच्छा राजा कहते हैं, एक अच्छा प्रगनायत कहते हैं, जिसने सांस्कृतिक विरासत को भी सहेजा, गांव को बसाया। लेकिन दूसरी ओर इतिहास ने जयचंद बनाया है, क्योंकि उन्होंने स्वतंत्रता सेनानी विश्वनाथ शाहदेव को गिरफ्तार करवाने में अपनी अहम भूमिका निभाई और इसके कारण कई सारी कहानियां अभी भी झारखंड के फिजाओं में गूंजते हैं। त्रिवेणी जी, आपके पास मैं आना चाहूंगा। विश्वनाथ शाहदेव जी की अगर बात करें तो विश्वनाथ शाहदेव का जो संघर्ष था स्वाधीनता संग्राम के दिनों में, क्यों महत्वपूर्ण हो जाता है झारखंड के लिए?
हमारी भूमि जो है वो उर्वरा भूमि रही है।
जी,
आंदोलनकारी हमेशा सत्य अन्याय के खिलाफ, शोषण के खिलाफ, जुल्म के, जुल्म के खिलाफ यहाँ कई एक आंदोलन हुए हैं।
जी।
और ठाकुर विश्वनाथ शाही का जो आंदोलन था वो अंग्रेजों के जो अन्याय था, अत्याचार था, शोषण था, जुल्म था लोगों के प्रति, उसी की एक आवाज़ बन करके वो सामने आए।
जी। जी।
वो एक, वो भी एक भरे पूरे परिवार के व्यक्ति थे।
जी।
और सहदेव जैसे हम लोग जानते हैं कि यहाँ लाल लोग का झारखंड में होता है और राज परिवार से ही कनेक्टेड होते हैं, लेकिन उसके बावजूद भी उसके मन में जो व्यथा आई और वो एक क्रांतिकारी चिंगारी के रूप में वो पूरे पूरे जगहों पर घूमे, पूरे जगहों पर संगठन बनाया और अंग्रेज के खिलाफ लड़ने के लिए वो तत्पर रहे और, और अंग्रेज इस, इस भूमि के, भूमि की जो उन्होंने अदा की अपनी, वो उन्होंने पूरा किया और उसी की क्रांति के फलस्वरूप बहुत सारे परिणाम भी हमारे सामने आए।
जी। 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 और अगर वो चाहते तो और राजाओं की तरह अंग्रेजों के साथ मिलकर वे भी कुछ अच्छा कर सकते थे, अपने लिए फायदा उठा सकते थे, लेकिन ऐसा उन्होंने नहीं किया।
जी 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 नहीं किया।
लोगों के लिए संघर्ष किया, स्वाधीनता संग्राम में अपना नाम जो है संघर्ष के कारण स्वर्णाक्षरों में लिखवा लिया। आपके पास आऊंगा नीतीश जी, चूंकि ये एक कहीं ना कहीं कई रहस्य की बात है और सबसे बड़ी बात की पुरातत्विक महत्व की बात है, क्या आपको लगता है कि जिस तरीके से संरक्षण संवर्धन इन जगहों का होना चाहिए था वो हो पा रहा है? क्योंकि कहीं ना कहीं ये जो कहानियां हैं आने वाली भावी पीढ़ी को भी कुछ प्रेरणा देती रहे, कुछ बताती रहे, ये कितना जरूरी आप मानते हैं?
देखिए, आपको एक चीज बता दें कि जो जो इस तरह के जो पुरातात्विक जगह है, पहला बात यह है कि यहाँ पर कहीं भी आप उसका रिकॉर्ड नहीं देखिएगा जहां लोग जाके पढ़ सकें कि भाई जगतपाल सिंह का किला था, किस लिए प्रसिद्ध था, कि, किस कारण से हुआ।
जी जी। जी। जी।
ये जो जैसे मेरे बगल बैठे हिस्ट्री के इनको जानकारी है, हम लोग गए वहां पर लोगों से पूछे तो जानकारी हुई, तो इसके नाते हम लोग जान गए।
जी। जी।
लेकिन अगर आम लोगों से पूछा जाए तो अभी भी लोग नहीं जानते हैं कि जगतपाल सिंह, चाहे जो मुढ़र पहाड़ है पतरातू का, मंदरा मुंडा जो पहले शासक थे, तो उसके बाद मैंने कैसे फणी मुकुट राय, कहानी क्या है, फणी मुकुट राय आए, उसके बाद जो पहले हम लोग के जो राजा हुए शाहदेव लोगों के तरफ से, तो ये पूरी लोग जो केवल कुछ लोग जानते हैं, तो उसका एक होना चाहिए कहीं लिखित एक बयान, जैसे जगतपाल सिंह का किला क्यों ऐसा खंडहर हुआ, क्या कारण हुआ, एक वहां पर उसका एक लिखा होना चाहिए स्क्रिप्ट।
जी। बिल्कुल, और उसकी कहानियां क्या है? जी। जी। जी।
अब तो खंडहर हो चुका है, अब उसको बचाना जो है मुझे नहीं लगता कि अब हो पाएगा, क्योंकि जिस तरीके से जीर्ण शीर्ण अवस्था में आ चुका है वो कभी भी ढह सकता है।
जी। जी।
तो इस अब और इस बार भी वो ढहा है, जो हम गए थे इस बार दो डेढ़ दो महीना पहले, तो वहां के लोगों ने कहा कि वह फिर बिजली गिरी थी, अब कुछ पोर्शन ढह गया, वो पोर्शन भी दिखाए थे।
जी।
तो पुरातात्विक जो एविडेंसेस जो हमारे हैं झारखंड में, बहुत सारे तो ऐसे ही खत्म हो गए। अगर आप बहुत सारे जो अभी आप अभी जो रातू रोड में मेगालिथ्स मिले, जहां पर वो, वो इंक्रोचमेंट का शिकार होते जा रहा है, लोग घर बनाते नजदीक आ रहे हैं, और मेगालिथ्स वो भी जैसे जो आर्कियोलॉजिस्ट वगैरह उनका अगर मानते हैं तो वो 2000 साल से भी ज्यादा पुराना है।
जी। जी। बिल्कुल।
तो वो हमारा जो इतिहास है वो तो खत्म हो जाएगा।
और यूरोपियन सभ्यता से भी कहीं ना कहीं इसका जुड़ाव माना जाता है कि कहीं ना कहीं वो संस्कृति।
बहुत सा है। अब देखिए मेगालिथ्स भी अगर आप देखिएगा तो यूरोप में भी काफी हैं, साउथ अमेरिका में भी हैं, सब जो सभ्यता अपने अपने हिसाब से मेगालिथ्स का निर्माण की थी।
जी। बिल्कुल।
Ranchi शहर के बीचों बीच पहाड़ के ऊपर जो है पद चिन्ह वगैरह हैं, हाथ के चिन्ह हैं, वो भी लाल पेंट के बने, रेड अक्षर से बने हुए, तो काफी पुराने हैं, सब ईसा पूर्व के हैं।
जी। जी।
तो कहीं भी उसका जो है आपको जो होना चाहिए बचाव, वो नहीं दिखता है।
चलिए, शुक्रिया आप दोनों मेहमानों का हमारे साथ बने रहने के लिए। आप दर्शकों का भी शुक्रिया।
और दरअसल यह वाकया है अठारह की, जब Thakur Vishwanath Sahdeo तथा पांडे गणपत राय के संचालन में स्वतंत्रता सेनानियों ने डोरंडा स्थित अंग्रेजों के सभी मकानों को तब जला दिए थे, कचहरी जला दी थी, ट्रेजरी के खजाने भी लूट लिए गए थे और यूनियन जैक का झंडा भी उतार कर फेंक दिया गया था। और दूसरे ही दिन Ranchi जेल का फाटक भी खोल दिया गया था और लगभग दो माह तक Thakur Vishwanath Sahdeo ने स्वयं यहां पर शासन किया था और बाद में अंग्रेजी सरकार ने जगतपाल की मदद से उन्हें गिरफ्तार किया और 16 अप्रैल अठारह को Ranchi शहीद स्थल के पास कदम के पेड़ पर उन्हें फांसी दे दी गई थी। तो इस विशेष पेशकश में फिलहाल इतना ही, लेकिन शनिवार को हम फिर हाजिर होंगे और आपको यह भी बताएंगे कि विश्वनाथ शाहदेव ने जगतपाल को क्यों दिया था श्राप, क्यों पिठोरिया का यह खूबसूरत किला हो गया अभिशप्त और क्यों गिर रही हैं यहां दशकों से बिजलियां और स्वाधीनता संग्राम से इस किले का क्या रहा है नाता। और साथ ही नक्शा न्यूज पर कीर्तिमान का यह सिलसिला हर शनिवार जारी रहेगा। नमस्कार।
This program was sponsored by Stud and Expert Consulting India Limited.